न्यमस्कान, दुस्तो स्वाबता आपका टेक्निकलास मैं मैं हूँ किशन जन्द, दुस्तो बीड़ी मैं हूँ आपके लिका है स्पेस डिफेंस और इंटरनाशनल ख़बरे ने, तो चलिए, जान लेते हैं दोस्ते आप जब पहला पढ़े निकल के आ रहा है वो आ रहा है भारत और दक्षिन कोरिया को लेकर भारत के तेज़ विकास की चाहा में दक्षिन कोरिया का बहुत महतो है। जितना बड़ा ये छोटा सा देश यानि की दक्षिन कोरिया, ग्रिश्म कालिन और शीद कालिन दोनों ही तरके के ओलंपिक गेम्स का भी आयूजन कर चुका है। रनेतिक साज़ेदारी में बदल दिया और इस दोरान दक्षिन कोरिया ने भारत में बुनियादी धाचे के विकास के लिए 10 अरव डॉलर के क्रेडिट लाइन की बुनियाद रखी। दोस्तों आप समझ सकते हैं कि दक्षिन कोरिया के साथ भारत के संबंध मजबूत होने जा रहे हैं और यही एक नई दक्षिन नीती के तौर पर देखी जा रही है। मेगन इंडिया प्रोग्राम के तहट दोनों देशों के बीच में एक अच्छी साजेदारी के परिणाम के सुरूप में हम इस दोस्ती को देख सकते हैं और इससे भारत को फाइदा ही होगा और दक्षिनी कोरिया को भी काफी जादा फाइदा होने वाला है। अब ये खबर आ रही है कि दोनों देशों के बीच बेहत महतुकांशी परियोजना पर अभी बाच्छित खत्म नहीं हुए है। दिसम्बर 2010 में 29.5 करोड डॉलर देने की सहमती वेक्त की थी। बाद में दोनों पक्षों में अंतिम डिजाइन और पहले चरण में विमान के उत्पातन के लिए 66 अरब डॉलर का योगदान देने पर भी सहमती जताई थी। लेकिन इस पर कोई समझोता नहीं हो सका। भारत चाहता है कि विमान के इस्तमाल होने वाली तकनिक पर दोनों देश का समान अधिकार हो। लेकिन दोस्तों यहां पर रश्या जो कहता है रश्या का सीधर सीधा मानना है कि रूस विमान में इस्तमाल की जाने वाली सबी एहम तकनिकों को भारत के साथ साजा करने के लिए तयार नहीं है। इसके प्रती आश्यस्त नहीं हो रहा है। यह वारता भी खतम नहीं है और एक तरफ भारत की सरकारी कमपनी अच्छे हल चाती है कि इस परियोजना को वापस कंटिन्यू किया जा है। लेकिन भारती वाई से इसका डिनाई कर रही है यानि कि भारती वाई से इसको नहीं मान रही है। क्योंकि इसके जो हमारे दूर कामी परियनाम में वो हमको नहीं मिल पाएंगे। क्योंकि कल को अगर कोई दिक्कत आती है किसी भी फाइटर प्लें में और हमें उसको अपग्रेट करना है तो हमें उसके लिए फिर रच्श पर डिपेंड होने की जरूवतmachen यह की उपनख की भारत बहुत ज्यादा यह ज्यादा। क्यों हम रशिया पे ही डिपेंड रहे हैं हर चीज के मामले में इस बारे में दोस्तों आपकी भी क्या रहा है जरूर हमें कमेंड बाक्स पर लिख कर बताएं दोस्तों आप जो अगला अपडेट निकल क्या रहा है वो आ रहा है चीन और नेपाल को लेकर क्योंकि दोस्तों यह हमारा फर्ज बनता है कि हमारे पडोसी देश क्या कर रहे हैं और उनकी किसी भी नीती का असर हमारे देश पर क्या पढ़ रहा है इसलिए इसका जिक्र करना बहुत जरूरी हो जाता है इसका मतलब यह नहीं है कि हम नेपाल के लोगों की भावनाओं को ठेस पहुचा रहे हैं लेकिन आप कमेंट्स में आप खुद पढ़ सकते हैं कि नेपाल की जो हमारे भाई लोग हैं उन्होंने कितनी गंदी गालियां हमें कमेंट रोक्स पर लिखकर बताई हैं चलिए नेपाल की बारे में जो अपडेट हैं वो भी मैं आपको फिर से बता देता हूँ दोस्तों आपको दादे कि नेपाल की ब्रदान मंतरे केपी शर्मा ओली जब से सत्ता में आया है उनकी बिंजिन के साथ दोस्ती और ज़्यादा बढ़ गई है आपको दादे कि नेपाल ने हाली में चीन की एसाथ सीमा पर सन्युक्त रूप से निगरानी रखने के लिए समझोता किया है और 2015 में आयवे भुकम से दोनों देशों के बीच में जो व्यापारिक मार्ग था जिसे हम तातो पानी और जांगुम के नाम से जिसे कहते हैं वो बंद हो गया था लेकिन अब ये दुबारा कोला जाएगा मंत्राले की तरफ से जो बयान आया है उसमें कहा गया है कि दो से तीन हफते के अंदर सीमा पर सयुक्त निगरानी की व्यवस्ता कर दी जाएगी दोस्तों आप समझ सकते हैं कि जब भारत के दो देश आपस में सिक्रियोटी को आपस में एक दूसरे के साथ वाज़ा कर रहे हैं इसलिए भारत को सचेत होने की ज़रूरत है कि कि नेपाल के हर कदम पर जो भी उनकी तरफ से कोई भी स्टैप उठाये जाता है उस पर निगरानी रखी जाए इस बारे में दोस्तों आपकी क्या रहा है वो भी आप ज़रूर हमें कमेंट बाक्स पर लिकर बताएं दोस्तों अब कोई प्रश्ट निया आपका कोई जवाब है प्लीज कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं साथ ही वीडियो को लाइक और डिसलाइक करना ना भोले और इस चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भोले धन्यवाद दोस्तों अपना कीमती वक्त हमें देने के